असलाम अलेकुम रहमत अलाम जमील एहमद मंबई से मैं गेरेज में काम करता हूँ जिसका जो गेरेज है वह भी मेकैनिक है और मैं उसको भाड़ा भी देता हूँ मेरा अपना अलग काम है लेकिन वह उसके कस्टमबर देता है तो मिसाल के तो पर अगर हजार रुपा का काम हो पर इनका सवाल है कहीं पर काम करते हैं बुन्यादी जो सवाल है वो ये कि ये जो काम करते हैं तो कोई तीसरे आदमी है बीच में जो इनके और कस्टमर की बीच में होता है तो वो कस्टमर को लेकर आता है और ये उस कस्टमर का काम करते हैं अब उस काम के पीछे अगर हजा रुपे की कीमत है तो उससे 2,000 ले जाता है या डेड़ 1,000 ले जाता है तो वो जो बीच में दलाल होता है वो क्युंकि ये क्यों इतना ज्यादा पैसा लेते हैं क्यूंकि वो कश्टमा लाया है जैसे आगर काम उसका 1,000 रुपे के की नहीं तो देखें यहां पर दो शक्राल हो सकती एक यह कि आप कोई काम कर रहे हैं और आपको बैठे बठाए कशमन नहीं मिल रहे हैं अब एक आदमी दोड़ धूप करके अपना वक्त इस्तेमाल करके कुछ लोगों को आगाय करता है उनके इलिम मिलाता है कि उनका काम यहा कर रहा है उसका भी फादा कर रहा है आपका भी फादा कर रहा है इसलिए इसको मेहनत का सारा बोज उसी पर नहीं लाद देना चाहिए बलकि इसको हर शक्त से उतना ही लेना चाहिए जितना उसका फादा कर रहा है तो अगर कोई आदमी मेहनत कर रहा है अपना वक्त लगा और उस वक्त के नतीजे में किसी को फाइदा हो रहा है तो जो महनत है जो उसकी सर्वीस है इस पर पैसा ले सकता है कोई हरच की बात निए लेकिन यह मामला बिलकुल करियर होना चाहिए खुला होना चाहिए दोखा फ्रारट फरेब नहीं होना चाहिए इसको बागदा शो और चुपके से कुछ और रसूल लिया उसके लिए बाका देश को ओपन कीजिए साफ कीजिए वाज़ कीजिए आपका जो काम किया गया है उसकी यह कीमत है और इस काम के पीछे फ़लाशाब की भी मेहनत है उनकी भी यह कीमत है इसको वाज़ करके यह काम कीजिए तो इन्शा भी है , वह घुशता भी है , वहां तक पहुँझ सकते हैं दुकान तक . लेकिन बिला वज़े कुछ लोग बीश में रुकावट पैदा करते हैं, वहां दलाली की कोई जरुट नहीं है , लेकिन फिर भी वहां पे घुश जाएंगे लोग दलाली करने के लिए तो वो सामने वाले का भी नुक्सान करते हैं इसका दोनों का नुक्सान करते हैं और ये काम गलत है क्योंकि यहां कोई जरुवत नहीं है यहां सिर्फ आप अपना पेट पालने के लिए बिला वजे दूसरों का नुक्सान कर रहे हैं आपको पैसा कमाना तो दुरिया जहां मकान खाली है और किराय पे लेने वाइक की एक लंबी व्त आदाद है वो खुद ढूड रहे उते हैं लेकिन बरहरास्त इनको मालिक मकान से नहीं मिलने दिया दिया होता हैं बीशी में कुछ लेकर आता है चलो कुछ अपना मेंताना ले लेको है मिसला नहीं लेकिन ऐसी जगहों पर जहां बिलकुल मामला ओपन है किलियर है कि चलो भई इसका घर खाली कोई लेना चाहता है बिलावजे दलाल बीच में घुसके और अच्छा खासा पैसा कमाए और दोनों का नुक्सान क कि लेज्ट को भले ज के खाली करा ओं मैं आपको 13,000 में लाके देता है siitä और 11,000 में लाके दृएता है मैं आपको 1000 ग्यारा भॉप यारा भा यह क्यों बिला वज़े नुक्सान करें इसमें आप देखें कितने बड़ी खराबी है एक तो बिला वज़े पैसा ले रहा है हर महीने वह बिचारा किराय देरा मालिक मकान को यह एट रहा है बिला वज़े चलो थोड़ा बहुत मेहनत किया था शुरू में उसका ले लग बात लेकिन यह पूरा साल हर महीने ले रहा है यह बहुत बड़ा जुल्म है जो बिचारे किराएदार पर हो रहा है और उसको बिला वज़े पैसा देना पड़ता है और एक दूसरी खराबी क्या है कि बार बार इनकी हरकतों की वायसे इन दलालों की वायसे मालिक मकान रूम खा परफती करता है उसका किराएद बढ़ाता है और कहता है तो खाली करो हर्थ यह बहुत सारी प्रशानी होती है तो इस किसम के अगर दलाल हैं आपके आपने जो सवाल किया अगर वहां पर जो बीच में जो लोगा रहा रहे आपके और किस्टमर के बीच में जो राब्ता कर अगर वो इस तरह का कोई काम कर रहे हैं नाजाइस काम कर रहे हैं बिला वजे वो बीच में आके वास्ता बनने हैं उनकी कोई जरूरत नहीं है और अपनी मेहनत से जादा ले रहे हैं तो ऐसे दलालों को बीच से हटा देना चाहिए आप डारेक्ट कस्टमर से राप्ता करें उनके लिए दरवाजा खोलें डारेक्ट उनके साथ मामला करें इनको बीच से हटा दे तो इस तफसील के साथ आप अपना मामला समझ सकते हैं उम्मीदे कि आपको ऐसे ही और वीडियो बनाने में हमारी मदद करें आई प्लस टीवी को जरूर डोनेट करें